ग्रहों के गोचर और नक्षत्र परिवर्तन के बारे में आपने बहुत ही सुना होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि शनि का चंद्र ग्रहण भी होता है? आज हम आपको इस अनोखी खगोलीय घटना के बारे में विस्तार से बताएंगे जो शायद आपने पहले कभी नहीं सुनी होगी। वैज्ञानिक दृष्टि से ग्रहण को खगोलीय घटना माना जाता है, लेकिन ज्योतिष शास्त्र में इसे बेहद महत्वपूर्ण माना गया है। ज्योतिष में रुचि रखने वाले लोगों के लिए इस महीने का आसमान खास होने वाला है। 24 जुलाई शनि का चंद्र ग्रहण दिखने वाला है, जो भारत में 18 साल बाद देखा जा सकेगा। 24 और 25 जुलाई की मध्य रात्रि में इसे नंगी आंखों से देखा जा सकेगा। वैज्ञानिक दृष्टि से ये खगोलीय घटना 24 जुलाई की रात 1:30 बजे से शुरू होगी और धीरे-धीरे बढ़ेगी। 15 मिनट बाद एक बजकर पैंतालीस मिनट पर चंद्रमा शनि को पूरी तरह से ढक लेगा और फिर दो बजकर पच्चीस मिनट पर शनि चंद्रमा के पीछे से निकलता हुआ नजर आएगा। ये अद्वितीय दृश्य 18 साल बाद देखने को मिलेगा। जिस तरह शनि का गोचर, नक्षत्र परिवर्तन मानव जीवन और सभी 12 राशियों पर प्रभाव डालता है, उसी तरह शनि का चंद्र ग्रहण भी सभी राशियों पर प्रभाव डालेगा। इस अनोखी ग्रहण के दौरान शनि का चंद्रमा के पीछे छिपना, चंद्रमा के किनारे से शनि के रिंग्स का नजर आना एक अद्भुत दृश्य होगा। ज्योतिष गणना के मुताबिक यह चंद्र ग्रहण 5 राशियों कुंभ, मकर, मीन, कर्क और वृश्चिक के जातकों को सबसे ज्यादा प्रभावित करेगा। इन राशि के जातकों को आर्थिक सावधानी बरतने की सलाह दी जाती है। ये दुर्लभ नजारा भारत के अलावा श्रीलंका और चीन जैसे पड़ोसी देशों में भी देखा जा सकता है। एक्सपर्ट का कहना है कि अक्टूबर में फिर से ऐसा ही कुछ नजारा देखने को मिलेगा, इसलिए अगर आप इस बार इसे मिस कर देते हैं तो आपको कुछ महीने बाद एक और मौका मिलेगा। तो दोस्तों, इस अनोखी खगोलीय घटना के लिए तैयार हो जाइए। ये सिर्फ एक वैज्ञानिक घटना नहीं, बल्कि ज्योतिष के दृष्टिकोण से भी इसका बहुत महत्व है। अपनी आंखें आसमान पर रखें और इस अद्भुत नज़ारे का आनंद लें। local18 के लिए अयोध्या से सर्वेश श्रीवास्तव की रिपोर्ट।